हमको प्रश्न दिया गया है कि गर्मा गर्म खाने की सुगंध कई मीटर दूर से ही हमारे पास पहुँच जाती है, लेकिन ठंडे खाने की महक लेने के लिए हमको उसके पास जाना पड़ता है। ऐसा क्यों है? आइए देखते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा है कि पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, अर्थात उनमें गतिज ऊर्जा होती है और हम जानते हैं कि तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है क्योंकि उनकी गति तेज हो जाती है। गर्म खाने का तापमान अधिक होता है, जिससे उसके कण अधिक तेजी से गति करते हैं, इसलिए खाने के कण हवा में विसरित हो जाते हैं और हम तक पहुँच जाते हैं। और क्योंकि गर्म खाने में गतिज ऊर्जा ज़्यादा होती है तो ये ज़्यादा जल्दी हम तक पहुँच जाते हैं। चलिए अब दोहरा लेते हैं कि हमने क्या सीखा। गर्म भोजन में उच्च तापमान होता है, जिससे कण तेजी से गति करते हैं, अतः खाने के कण वायु में विसरित होते हैं और हम तक पहुँच जाते हैं। जबकि ठंडे भोजन के कण विसरित होने में बहुत अधिक समय लेते हैं, इसलिए उसकी महक लेने के लिए हमको उसके पास जाना पड़ता है।